हेलो फ्रेंड्स, मैं अनामिका, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं मटर की घुगनी की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये घुगनी ताज़ी ताज़ी मटर से बनाई जाती है। ठंडी के सीज़न में एकदम फ्रेश मटर आ रही है, जिसका हम तुरंत छिलका उतारेंगे और हरी हरी मटर से ये घुगनी बना के तैयार करेंगे। ये हम कभी भी स्नैक्स में या टी टाइम पे ले सकते हैं। बड़ी ही स्वादिष्ट रेसिपी है। बच्चे बड़े सभी पसंद करते हैं और बनाना बिल्कुल आसान है। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप भी ट्राई कीजिए। अगर आज की मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। घुगनी बनाने के लिए हमने गैस पे एक कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल में हम डालेंगे जीरा। एक छोटा चम्मच हम यहाँ पे जीरा लिए हैं। जीरा को हमें अच्छे से चटकने देना है। आप सुन सकते हैं, जीरा से हल्की सी चटकने की आवाज़ आने लगी है। तो जीरा हमें काला नहीं करना होता है। कोई भी सब्ज़ी हो, हम जीरा जब चटकने लगे तो उसमें अगला इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो हम उसमें डालेंगे एक कटोरी प्याज, जिसे हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। प्याज को हम चलाते हुए सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। साथ में हम डाल देंगे चार हरी मिर्च, जिसे हमने बीच से काट रखा है, और इसे भी हम अच्छे से भूनेंगे। प्याज को हमने चलाते हुए भून लिया है। आप देख सकते हैं प्याज हल्का हल्का सॉफ्ट हो चुका है, इसका कलर भी ब्राउन होने लगा है। अब हम इस स्टेज पे डालेंगे अपना घुगनी के लिए ताज़ी मटर जो छील के रखा है। एकदम फ्रेश मटर है। मार्केट में जो ताज़ी ताज़ी मटर आती है उसका हम छिलका हटा के निकाल के पानी से धो लिए हैं। इसकी घुगनी बहुत टेस्टी होती है। अब हम इसे तेल में छोड़ देंगे। तो यहाँ पे हमने आधा किलो मटर के दाने का छिलका हटाया है, तो इतना दाना तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर ये घुगनी का कलर लग रहा है। अब हम इसे एक से दो बार ढक्कन से कवर करते हुए पकाएँगे, क्योंकि अपनी बटाना को हमें सॉफ्ट कर देना है। अब हम कवर हटा के एक बार फिर से अपनी मटर चला लेंगे। तो हम कवर को हटा लेंगे और मटर को अच्छे से चलाएँगे।
अब इस स्टेज पे हम इसमें कुछ मसाला डालेंगे। घुगनी बहुत बेसिक मसाला से बनकर तैयार होता है तो इसमें हम वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, क्योंकि इसकी हमें नेचुरल कलर रखनी है। थोड़ी चटपटी बने, इसके लिए हम इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आप अपनी तीखा के अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। और इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को फिर से हम एक बार मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं अभी ही कितना सुंदर कलर दिख रहा है। देख के मन खुश हो जा रहा है। अब हम फिर से कवर करके इसे पाँच मिनट तक स्लो फ्लेम पे पकाएँगे। तो चलिए एक बार फिर से हम घुगनी चेक कर ले रहे हैं। ढक्कन को हम धीरे से हटा लेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर दिख रहा है। प्याज भी गल चुका है। आप देख सकते हैं अपनी प्याज मिर्च सब गल चुकी है। अब हम मटर सेक करेंगे। अगर मटर गल गई है तो अपनी घुगनी तैयार है। तो हम एक मटर एक प्लेट में निकालेंगे। एक स्पून की मदद से इसे प्रेस करेंगे। तो आप देख लीजिए, ये मटर बिल्कुल गल चुका है। अब अपनी घुगनी तैयार हो चुकी है। तो हम इसमें लास्ट में डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर के जगह पे आप यहाँ पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं, क्योंकि हल्की हल्की खट्टी घुगनी बहुत टेस्टी लगती है। या तो आप चाट मसाला डाल लीजिए। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं, ये फाइनली अपनी घुगनी बनकर तैयार हो चुकी है। हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और गर्मा गर्म घुगनी सर्व करेंगे। तो चलिए हम घुगनी सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया ये बनकर तैयार हुई है। गर्मा गर्म घुगनी बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, आपने देख लिया घुगनी बनाना कितना आसान है और खाने में तो ये बहुत ही लाजवाब लगता है। इस नाश्ते का जोड़ नहीं है। आप कभी भी स्नैक्स टाइम में ये घुगनी बना के खाइए, चाय के साथ बहुत ही मज़ा आता है। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप भी ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट लिखना मत भूलिए। धन्यवाद।